अगर कॉंस्पिरिसी क्रियेट की गई है तो इसका मतलब वो कोड़ पे इलजाम लगा रहे हैं मेरा मानना है कि अर्विंद केजरिवाल इस पूरे शराब घोटाले के सरगना वही है किंगपिन वही है और देखो मेरे भाई वहन भरष्टाचारी क्या बोल रहा है आरोपी क्या बोल रहा है इसका कोई मतलब नहीं है अब ये केस चल रहा है और इस केस में कोड़ ने भी उनकी गिरफ्तारी पे रोक लगाने से मना किया ये सब कानूनी प्रक्रिया है जो भरष्टाचार किया है वो बच नहीं सकता हाँ अगर कोई निर्दोस है तो उसको परिसानी भी नहीं हो म débाव का नाम उने लिए है और अब इस एन बैम के तस्वीर ने लिएर कि अ किसी के साथ हो सकती है तस्बीर तो हमने भी अभी दिखाई अर्विंद केजरिवाल हमारा और पकड़े हुए हमारे विह पर गिरे जा रहे है तो इसका मतलब ये तोड़ी है कि अर्विंद केजरी वालदे से यह यह ना यह भी यह भी तस्वीर है तो कहा गया चला गया तो तस्वीर में दोखा मत खाईए संबैधानिक प्रक्रिया में कई बार लोगों को मिलना पड़ता है लेकिन इसके साथ साथ मेरा एक निवेदन है कि अगर इस तरह की कोई आपती हो तो इस देश का कोट है आपके वाल संसनी मत फैलाईए नियाई प्रक्रिया में जाई एक सवाल आतिशी को करके भी इलेक्शन कमिशन की तरफ से नोटिस मिला है आप लोगों की शिकारती आप क्या कहना इस वारे में उन्हों ने बे बुनियाद आरोप लगाया हमने उनको चेतावनी दी उन्होंने माफी नहीं मांगी हमने कंप्लेन किया भारते जनता पार्टी ने अब इलेक्शन को माफी मांगे और नहीं तो उनको सजा मिलनी चाहिए